शुरुआत कर रहे हैं आंदर प्रदेश से जो खबर आ रही है वहाँ पर नेलोर जिले में टीडीपी नेता चंदरबाबू नाइडू का कल एक रोडशो चल रहा था और इस दोरान यहाँ पर एक घटना घटी है, हाथसा हुआ है, आठ लोगों की इसमें मौत हो गई, मरने वालों में एक महिला भी है, टीडीपी अध्यक्स चंदरबाबू नाइडू कुंदुकूर में एक रैली से पहले रोडशो यहाँ पर निकाल रहे थे, इस रोडशो में काफी लोग जूटे थे, उन्हें देखने के लिए बहुत भीड यहाँ पर जमा थी, और इसी दोरान एक नहर की सीमिन ट्रेलिंग तूट गई, कई लोग नहर में गिर गए, इस हादसे में आठ लोगों की मौत हो गई है, कई लोग घायल भी हुए हैं जिन्हें सानी अस्पताल में भरते करवा दिया गया है, टीडीपी ने मरने वालों के परिजनों को 10-10 लाक रुपई की अधा किया गया है, और उमा सुधीर हमारे सेयोगी फोन लाइन पर जुड़ रहे हैं जादा अपडेट के साथ, उमा बहुती दुखद ये घटना घटी है, आठ लोगों ने अपनी जान गवा दी, बताएं क्या ये संख्या बढ़ भी सकती है और जो घायल हैं क्या उनकी ह आठ लोगों की मौत हो गई इस दुखद घटने में और बता ये जा रहा है कि कुछ साड़े आठ आठ साड़े आठ बजे की बात है जब चंदपापुनाइडू माइमीटिंग के वेन्यू की तरफ आ रहे हैं जब बहुत सारे लोग उनको धेखने के लिए उत्तुक और मी एक डिच जो एक तरफ को था एक नाला पड़ा था और उसके ही साइड में बहुत सारे लोग खड़े हुए थे और वहां पर जो सिमेंट इंबांक्मेंट ही वो शायद तूट गई और उसमें आठ लोग उस दिच के अंदर गिर गए और उनकी मौत हो गई जैसे आपने बत चंक की देखरे की बी बात उन्होंने की है यह ऐसे माहूल में हो रहा है जब चंदरपाब नाइडू राज्य भर में पोलिटिकल मीटिंग्स ऐसे कर रहे हैं काफी भीड आ रही है लेकिन YSR CP के जो क्यांपेंग नानीजर से उनका कहना है कि भीड को ज्यादा दिखाने के लिए एक नारो लेंग में रखा गया था और यह भी बताया कि बहुत सारे फ्लेक्सी जिनके लिए पर्मिशन में ही थी वह भी लगाए गये थे जिसकी वज़े से शायद लोगों को पता नहीं चला और वो लोग डिच के आपास आ गया और वो धक्के मुके में वो उसके अ लिए गर मंत्री हैं चले शुक्रिया आपका उमा इस तमाम जानकारी के लिए तो तस्वीरे आप देखवा रहे हैं आंधरो प्रदेश के निलोर से तस्वीरे सामने आई जहां पर चंदरबाबू नाइडू के रोड शो में एक हादसा हुआ आठ लोगों की मौत हो गई है कई लोग घायल बताय जा रहे है